भारत के किसान हमेशा से ही अपनी फसल को लेकर चिंतित रहते हैं और चिंतित हो भी क्यों न कभी उनकी फसल बरबाद हो जाती है तो कभी उनकी फसल का उचिद मूले नहीं मिल पाता खास्त और गन्ना किसन अपनी फसल का उचित मूले न मिल पाने के कारण ज्यादा तकलीव में रहते हैं इस किसान ने 19 फीट लंबे गन्ने की पैदावार करसब को चकिंत कर दिया ये किसन अन्य किसानों की तुल्ला में ज्यादा पैसा कमा रहा है और वो भी महज अपनी खेतों में थोड़ा सा बदलाव करने के बाद इन्होंने अपनी खेत में बदलाव किया और फिर पहले से ज्यादा खेती से मुनाफ़ा होने लगा आज आलम ये है कि ये किसा नप करोडों रूपे कमा रहा है सुरेश अपनी खेतों में ऐसा करिश्मा कर रहे हैं कि महाराष्ट करना तक यूपी तक के किसान उनका अनुसरण करते हैं उनकी इजाद तकनीकी का इस्तिमाल करने वालों में पाकिस्तान के भी कई किसान शामिल है महाराष्ट्र किसांगली में रहने वाले सुरेश का बाड़े ने खेती में कुछ बदलाव के और फिर गन्ने की खेती करनी शुरू की इस गन्ने की फसल में खास बात ये रही कि बावकी किसानों के मुकाबले सुरेश की फसल कहीं लंबी थी सुरेश मात्र एक एकर में ख़जार कुंचल तक गन्ने की पैदावारर करने में काम्याब हो जाते हैं हेती की बदौलत साल भर में करोणों रुपए कमाने वाले सुरेश नौवी पास हैं उन्होंने अपनी फसल के बारे में बताते हुए कहा कि ये पेड़ी का गन्ना था लंबाई 19 वी थी और उसमें 47 कांडी, आंक थी हमारे दूसरे खेतों में ऐसे ही गन्ने होते हैं बीज मैं खोद तयार करता हूँ ऐसी ही पैदावार करने वाले कुछ अन्न किसानू का कहना है कि इस गन्ने की खेती करने के लिए आप सबसे पहले खेत की बेहतर तरीके से जोताई करें उसके बाद पूरे खेत में एक फिट चोड़ी और एक फिट गयरी नालियां बना लें इन नालियों को बनाते समय ध्यान रखे कि इसके बीच साढ़े चार कट की दूरी होनी चाहिए एक एकर खेत में साच कुंतल गोबर के खाद और पचास किलो एनपी के खाद डालें जिससे पैदावार बेहतर और कीडा अमुक्त होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइ एवं शेयर जरूर करें आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताए यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस्क वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें